हेलो नमस्कार जी, आप सभी का YouTube channel education knowledge TV पर हार्दिक स्वागत करता हूं। कैसे हो आप सभी? आप सभी के लिए एक बार फिर से बहुत ही ज़बरदस्त खुशखबरी लेके आए हैं। आने वाली 4 फरवरी 2024 सुबह से ही आपको मिलने जा रही है मोदी सरकार की तरफ से खुशखबरी। जी हां, अचानक से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अभी अभी 10 मिनट पहले ही बहुत ही ज़बरदस्त तोहफे दिए हैं। आपको मैं बताऊंगा इस वीडियो के माध्यम से क्या कुछ इन्फॉर्मेशन आई हुई है। आप सभी को मैं बता दूं, लगातार मोदी सरकार गरीबों के हक में बड़े-बड़े जो फैसले हैं वो ले रही है। बहुत से ऐसे गरीब परिवार हैं जिनको भाई गरीबी से बाहर भी निकाल चुकी है मोदी सरकार। एक करोड़ से ज़्यादा लोगों को अभी हाल ही की बात करें तो भाई लाडली बहना योजना के तहत प्लाट भी उपलब्ध करवा चुकी है मोदी सरकार। और भाई अब आने वाली 4 फरवरी से आपको क्या-क्या योजनाओं का फ़ायदा मिलेगा आप इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे। किस प्रकार से आपको तीन हज़ार रुपये अब हर महीने बिल्कुल फ्री में मोदी सरकार देगी, किन को देगी ये भी आपको बताऊंगा। वहीं अगर आपके पास राशन कार्ड बना हुआ है, पीला या गुलाबी राशन कार्ड आपके बना हुआ है, तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार आपको प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना में अतिरिक्त राशन भी देने जा रही है। उसके साथ साथ आप रोडवेज की बसों में फ्री सफ़र कर पाएंगे। आपका जो पास है वो भी बनना शुरू हो चुका है। क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको लगाने पड़ेंगे पास बनवाने के लिए, ये आप जानेंगे भाई। वहीं आप अगर एक महिला हैं तो महिला को किस प्रकार से मोदी सरकार अलग से बेनिफिट दे रही है, छात्रों को अलग से बेनिफिट दे रही है। वह हम बात करेंगे किसानों की, तो किसानों को मोदी सरकार ने तोहफा देते हुए बारह हज़ार रुपये किसान सम्मान निधि के पैसे करने की बात भी कही है। पूरी जानकारी मिलेगी भाई। अपने गांव, शहर, राज्य का नाम कमेंट करके बताइएगा भाई कहां से वीडियो देख रहे हैं, ताकि आपके गांव, शहर, राज्य से जुड़ी जानकारी आप तक सबसे पहले पहुंचे। आप सभी को मैं बता दूं, लोकसभा के चुनाव आने वाले हैं और भाई अप्रैल और मई में आपके जो चुनाव है वो भी हो जाएंगे। मोदी सरकार उससे पहले सभी गरीबों को जितनी भी योजनाएं हैं जो कि भाई मोदी सरकार पिछले पाँच साल में ना दे सकी, वो अब आपको दे दी जाएंगी अभी दो या तीन महीने के अंदर अंदर ही। आने वाली चार फरवरी से सबसे पहले हम बात करेंगे जिनका भी BPL का राशन कार्ड बना हुआ है और तीन लाख रुपए तक इनकम है। ध्यान दें, एक वर्ष की इनकम तीन लाख रुपए तक अगर किसी परिवार की है तो वो परिवार अब कहीं पर भी जाने के लिए परेशान ना हो। जी हाँ, मोदी सरकार उसको अब कहीं पर भी जाने के लिए पैसे नहीं देने होंगे। उनको एक वर्ष में एक हज़ार किलोमीटर तक उसकी जो बस की यात्रा है वो बिल्कुल फ्री कर दी गई है। बहुत सी राज्य सरकारों ने इस पर मोहर भी लगा दी है। आपको मैं बता दूं, इसके लिए पोर्टल भी तैयार कर लिया गया है। आपको पास बनवाने के लिए कहीं जाने की ज़रूरत भी नहीं है, आप अपने मोबाइल से भी आवेदन कर सकते हैं। पास बन करके आपके घर पर डाक के माध्यम से मोदी सरकार भेजने का काम करेगी।
जब कभी भी आप बसों में सफ़र करें तो आप उस पास को दिखा दें, उसके बाद आपसे एक भी पैसा नहीं लिया जाएगा। ये बड़ी खबर है भाई। उसके साथ साथ अगली बड़ी खबर की बात करेंगे, मोदी सरकार ने एक और बड़ा फैसला लेते हुए कहा है कि अब अचानक से फैसला लिया गया भाई। मोदी सरकार ने कहा है कि जिनके पास भी पीला गुलाबी राशन कार्ड बना हुआ है और भाई अब उनको राशन कार्ड दिखाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। कोटेदार की आप दुकान में जाएं, आधार कार्ड अगर आपके पास है तो भी आपको राशन मिल पाएगा। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना जो कि कोरोना काल से अभी तक चली हुई है और इसे पाँच साल के लिए मोदी सरकार पहले ही दिसंबर में बढ़ा चुकी है। अब मोदी सरकार इसमें कुछ अलग से प्रावधान करने जा रही है। आपको मैं बता दूं, मोदी सरकार इसमें अलग से प्रावधान करते हुए अब जितने भी राशन कार्ड के मेंबर हैं उनको अलग अलग महीने में अपना अंगूठा लगाना अनिवार्य कर दिया गया है। अन्यथा आपको मैं बता दूं, बहुत से ऐसे राशन कार्ड फर्जी पाए गए थे, उनका राशन कार्ड भी आने वाले दिनों में बंद कर देगी मोदी सरकार। वहीं मैं आपको बता दूं भाई, राशन कार्ड पर तीन अतिरिक्त राशन आपको मिलेंगे। चना आपको मिलने वाला है। जी हाँ, आपको मैं बता दूं, चना जो है प्रत्येक परिवार को 20 किलोग्राम अधिकतम व कम से कम 5 किलोग्राम जो चना है वो दिया जाएगा मोदी सरकार की तरफ से। बहुत से राज्य ऐसे थे जहाँ पर भाई पहले दो या तीन साल पहले चना उपलब्ध करवाया जाता था, लेकिन चना बंद कर दिया गया था। अब चना फिर से उपलब्ध करवाया जाएगा। वही मैं आपको बता दूं, चना के साथ साथ आपको नमक का पैकेट भी उपलब्ध होगा। एक नमक का पैकेट भी आपको प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के साथ उपलब्ध करवाया जाएगा। वहीं मैं आपको बता दूं, चीनी व सरसों का जो तेल है इसके आपको पैसे देने होंगे। चीनी की बात करें तो दस रुपये प्रति किलो के हिसाब से आपको चीनी दी, दी जाएगी कोटे में, और ये जो चीनी है ये बढ़िया क्वालिटी की होगी। दस रुपये प्रति किलो के हिसाब से आप पाँच किलोग्राम तक जो चीनी है वो ले सकते हैं। वही हम बात करें, अगर आप सरसों का तेल अतिरिक्त खरीदना चाहते हैं तो भाई आपको चार लीटर तो सरसों का तेल मिलेगा ही। बीस रुपये प्रति लीटर के हिसाब से आपको जो सरसों का तेल है वो मोदी सरकार मुहैया करवाएगी। अगर आप बीस रुपये के हिसाब से अगर और भी आपको सरसों का तेल चाहिए, यानी कि आपको चार लीटर तो मिलेगा ही, अगर आपको चार लीटर और चाहिए तो आपको उसके अतिरिक्त पैसे चुकाने होंगे। यानी कि हम बात करें तो चार लीटर तो आपको चालीस रुपये में मिलेगा ही। उसके बाद अगर आप चार लीटर और चाहिए तो आपको अस्सी रुपये यानी कि डबल पैसा आपको देना पड़ेगा, और आप आठ लीटर तक सरसों का तेल अब कोटे से ले सकते हैं। अगली बड़ी खबर की बात करेंगे, सरकार एक और बड़ा फैसला लेके आ रही है राशन कार्ड पर ही। जी हाँ, अब आप एक राज्य से दूसरे राज्य में कहीं पर भी जा कर के अपना राशन ले सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आपको अपने राज्य में ही आना पड़ेगा, अपने गांव ही आना पड़ेगा और वहां पे आप राशन ले। जी हाँ, अब जैसे हम बात करें, अगर आप मध्य प्रदेश के हैं और आप काम करने के लिए दिल्ली आए हुए हैं तो आप दिल्ली भी अपना राशन ले सकते हैं। आधार कार्ड की जरिए और आप किसी भी राशन की शॉप पर जाकर के जो राशन है ये ले सकते हैं। वहीं मैं आपको बता दूं, महिलाओं के लिए कॉस्मेटिक के सामान व बच्चों के लिए कपड़े भी अब राशन कार्ड पर राशन की दुकानों पर उपलब्ध करवाएगी राज्य सरकार, मोदी सरकार दोनों मिल करके। इस पर भी बड़ा अपडेट निकल के आ रहा है भाई। अगली बड़ी खबर की बात करेंगे, सरकार एक और बड़ा फैसला लेने जा रही है। बुजुर्गों की जो पेंशन है वो तीन हज़ार रुपये प्रति महीने कर दी गई है। चार फरवरी से अब तीन हज़ार रुपये बुजुर्गों को जो पेंशन है वो दी जाएगी। हरियाणा सरकार ने ये जो फैसला है लिया गया है और ये जनवरी में ही आपकी पेंशन मिलनी थी, लेकिन अब फरवरी में आपको जो पेंशन है वो दी जाएगी। चार फरवरी से आपके जो पैसे हैं आपके बैंक अकाउंटों में सीधे तौर पर मोदी सरकार और राज्य सरकार मिलकर के डालने का काम करेगी। वहीं मैं आपको बता दूं, अगर आपके पास ई श्रम कार्ड है और आने वाली चार फरवरी से आपको ई श्रम कार्ड पर भी मोदी सरकार बहुत बड़ा बेनिफिट देने जा रही है। जी हाँ, आपको मैं बता दूं, ई श्रम कार्ड के जरिए अब मोदी सरकार आपको देगी बहुत बड़ा फ़ायदा। एक हज़ार रुपये हर महीने आपको दे सकती है अगर आप एक दिहाड़ी मजदूरी करने वाले हैं और एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाते हैं, रोज़ खाते हैं, रोज़ कमाते हैं। बहुत से ऐसे गरीब परिवार हैं जो कि भी रोज़ खाते हैं, रोज़ कमाते हैं और कभी उनकी दिहाड़ी भी ऐसी नहीं लग पाती है। मोदी सरकार अब उस पर मेहरबान हो रही है। मोदी सरकार उसको हर महीने एक हज़ार रुपये की जो राशि है वो दे सकते हैं, क्योंकि भाई बहुत से दिन ऐसे भी उनके गुजर जाते थे कि उनको कुछ पैसा कमाने के बाद भी नहीं मिल पाता था। अब मोदी सरकार उसको ये लाभ देने की तैयारी कर रही है। तो इसके लिए आवेदन मांगे जाएंगे भी, जिनके पास ई श्रम कार्ड है वो आवेदन कर सकता है। पोर्टल तैयार किया जा रहा है, जल्द पोर्टल जो है वो लॉन्च होगा। जैसे पोर्टल लॉन्च होगा सबसे पहले मैं आपको बता दूंगा, वीडियो बना करके आप यूट्यूब चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लें। अगली बड़ी खबर की बात करेंगे, सरकार ने एक और बड़ा फैसला लेते हुए पाँच लाख रुपए से बढ़ा करके दस लाख रुपए, जी हाँ आपको मैं बता दूं दस लाख रुपए अब आयुष्मान भारत कार्ड की जो लिमिट है उसको करने की तैयारी कर ली है। बहुत से ऐसे गरीब परिवार हैं जो कि भी पाँच लाख रुपए तक अपना जो इलाज है वो नहीं करवा पाते थे, कई हॉस्पिटल में जाते थे उनके पाँच लाख रुपए भी काट लिए जाते थे और उनको इलाज के नाम पर कुछ भी नहीं दिया जाता था, ना उनको इलाज किया जाता था, ना ही उनको कुछ दिया जाता था। मोदी सरकार आपको पाँच लाख रुपए से बढ़ा करके दस लाख रुपए आपके पैसे हैं वो करने वाली है। और भाई आपका जो आयुष्मान भारत कार्ड है वो सभी सरकारी और प्राइवेट हॉस्पिटल में अब चलने वाला है। ऐसा नहीं है कि आपकी सरकारी हॉस्पिटल में ही चलेगा और आपके राज्य में ही चलेगा, पूरे देश भर में आप कहीं पर भी जा कर के अपने आयुष्मान भारत कार्ड से अपना इलाज करवा पाएंगे। बहुत बड़ी खबर है, मोदी सरकार इस पर बहुत जल्द एक्शन लेने वाली है भाई। अगली बड़ी खबर की बात करेंगे, अगर आप एक महिला है, महिलाओं के लिए मोदी सरकार मेहरबान हो चुकी है। महिलाओं को अब एक लाख साठ हज़ार रुपये की राशि दे रही है। जी हाँ, स्वयं सहायता समूह के माध्यम से आप एक लाख साठ हज़ार रुपये की जो राशि है वो ले सकते हैं।
अगर आप एक महिला हैं, आपको पैसे की ज़रूरत है, आप कुछ व्यवसाय करना चाहती है, अपना कुछ बिजनेस करना चाहती है, चाहे आप शॉप खोलना चाहती हो, चाहे आप ब्यूटी पार्लर, चाहे आप सिलाई कढ़ाई, कुछ भी अगर आप शॉप खोलना चाहती हो, आप एक लाख साठ हज़ार रुपये तक की जो राशि है वो ले सकती है। इसमें आपको एक लाख दस हज़ार रुपये तक सरकार को पे करने हैं, पचास हज़ार रुपये तक की इसमें आपको छूट भी मोदी सरकार देने वाली है। यानी कि बहुत बड़ी खुशखबरी है महिलाओं के लिए भी। वही मैं आपको बता दूं, एक और बड़ी खबर आ रही है महिलाओं के लिए, ये भी महिलाओं के लिए बड़ी हित की बात है, क्योंकि भी अगर अगर आपकी बच्चा पैदा होता है और पहला या फिर दूसरा बच्चा आपके पैदा होता है तो आपको अब मोदी सरकार छः हज़ार रुपये से बढ़ा करके बारह हज़ार रुपये आपको देगी बच्चे के लालन पालन और आपके लालन पालन के लिए। अगर किसी के परिवार में ऐसी खुशखबरी होती है और उसके पहला बच्चा लड़की हो चाहे लड़का हो अगर पैदा होता है तो उसको ये जो फॉर्म है, ये मातृत्व योजना के तहत फॉर्म जो है वो आवेदन करना पड़ता है। उसके तहत आपको ये जो पूरा पैसा है ये मोदी सरकार देने का काम कर रही है। बहुत बड़ी खबर है। और अगली बड़ी खबर आ रही है, ये भी 4 फरवरी से ही आपको खुशखबरी देने वाली है। जी हाँ, अगर आप एक छात्र हैं और 10वीं या फिर 12वीं कक्षा में इस बार पढ़ाई कर रहे हैं, या फिर आपके परिवार में कोई छात्र है 10वीं 12वीं कक्षा में पढ़ाई कर रहा है, इस बार मोदी सरकार उसको अलग से बेनिफिट दे रही है। जी हाँ, आपको मैं बता दूं, मोदी सरकार ने ऐलान करते हुए कहा है कि इस बार जो भी छात्र 60% से ज़्यादा अंक प्राप्त करेगा 10वीं या फिर 12वीं कक्षा में, उसको अगली कक्षा में जैसे ही वो एडमिशन लेगा उसको अलग से बेनिफिट, वह आपको मैं बता दूं उसको पचास हज़ार रुपये तक की जो छात्रवृत्ति है वो मोदी सरकार देने का काम करेगी। चाहे आप किसी भी जाति धर्म के हैं, ऐसा नहीं है कि आप अगर पिछड़े जन्म पिछड़ी जाति के हैं तो भी आपको मिलेगा, अगर आप किसी भी जाति के हैं तभी आपको इसका जो लाभ है ये मोदी सरकार देने का काम कर रही है। बहुत बड़ी खुशखबरी। अगली बड़ी खबर की बात करेंगे, सरकार ने एक और बड़ा फैसला लेते हुए कहा है कि अब आने वाले 4 फरवरी 2024 से प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत जिन्होंने भी आवेदन कर रखा था भाई पहले 2 या 3 साल से लगातार आवेदन कर रखे थे भाई, उनको कोई बेनिफिट मोदी सरकार नहीं दे पा रही थी, क्योंकि भाई बहुत से ऐसे फॉर्म थे जो कि भी भरने के बाद भी रिजेक्ट हो जाते थे, पता ही नहीं चलता था कब फार्म भर दिए कब रिजेक्ट हो गए। अब आपको मैं बता दूं, जिन्होंने फॉर्म भर रखा था प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत, उनको जो पैसा है वो मोदी सरकार देने का काम कर रही है। इस बार आपको पैसा है वो 3 लाख रुपए से बढ़ा करके 5 लाख रुपए मोदी सरकार देने का काम कर रही है। आप सभी को मैं बता दूं, मोदी सरकार ने ऐलान करते हुए कहा है कि आपको 5 लाख रुपए अब दिए जाएंगे प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत। प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत 5 लाख रुपए ग्रामीण और शहरी, शहरी में आपको बता दूं, ग्रामीण में आपको 5 लाख और शहरी में आपको इसकी जो राशि है वो तकरीबन तकरीबन 8 लाख रुपए तक मोदी सरकार देने का काम कर रही है। बहुत बड़ी खबर है भाई। अगली बड़ी खबर की बात करेंगे, अगर आप एक दिहाड़ी मजदूरी करने वाले मजदूर हैं या फिर आपके परिवार में या फिर आपके आसपास कोई दिहाड़ी मजदूरी करने वाला श्रमिक है और ई श्रम कार्ड उसका बना हुआ है, सरकार उनको अलग से एक साइकिल योजना के साथ जोड़ने वाली है। जी हाँ, 2024 में ये जो योजना है इसको लॉन्च कर दिया गया है। 2023 का जो पैसा था वो सभी को दे दिया गया था साइकिल योजना के तहत। इस बार भाई पैसे भी बढ़ाए गए हैं और जो संख्या है उसको भी डबल कर दिया गया है। पहले क्या था कि भाई एक करोड़ लोगों को इस योजना का फ़ायदा दिया जाना था, इस बार एक करोड़ अस्सी लाख लोगों को इसका फ़ायदा दिया जाना है। आपको मैं बता दूं 2024 में और अप्रैल तक जैसे ही चुनाव आएंगे उससे पहले पहले ही सभी को फ़ायदा दे दिया जाएगा। मोदी सरकार का लक्ष्य है कि जितने भी मजदूर हैं और एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने के लिए काफ़ी ज़्यादा दिक्कत का सामना उन्हें करना पड़ता है, तो उनको मोदी सरकार पाँच हज़ार चार सौ रुपये यानी कि चौवन सौ रुपये की जो राशि है वो प्रदान करने जा रही है। और ये जो राशि है आपको सीधे डीबीटी के माध्यम से आपके बैंक अकाउंटों में मिल जाएगी। आपको मैं बता दूं डीबीटी के माध्यम से आपको ये जो पूरा पैसा है ये मिलेगा। आपको एक आवेदन करना पड़ेगा, आप उस पैसे से साइकिल जो है वो खरीद पाएंगे। आपको मैं बता दूं साइकिल के नाम पर आपको जो पैसा है ये मोदी सरकार देने का काम कर रही है। ये भी आप चार जनवरी से ही जो फॉर्म है ये आमंत्रित होने थे, लेकिन एक महीने लेट से यानी कि 4 फरवरी से आपकी जो फॉर्म है ये आमंत्रित करने का काम कर दिया जा रहा है। और ये जल्द इसके फॉर्म जो है वो ओपन कर दिया जाएगा। आप नज़दीकी सीएससी सेंटर, अटल सेवा केंद्र पर जा कर के जो फॉर्म है इसको भरवा सकती हैं। अगली बड़ी खबर की बात करेंगे, सरकार एक और आपको महातोहफा देने जा रही है। जी हाँ, आपको मैं बता दूं सरकार आपको अब हर महीने एक बेनिफिट और देने जा रही है। जी हाँ, आपको मैं बता दूं बिजली, आपके घरों पर बिजली अगर नहीं है, ध्यान दें बहुत से ऐसे अभी भी गरीब परिवार हैं जो कि जगमग योजना हो चाहे कोई भी योजना हो उससे जुड़े हुए नहीं है ही नहीं, उनके घरों पर बिजली है ही नहीं। बहुत से ऐसे गांव हैं जहाँ पर बिजली के घर, घरों पर बिजली है ही नहीं, उनको सरकार ने अब चिन्हित करके उनके घरों को चिन्हित किया जा रहा है, सभी परिवारों के घर को चिन्हित किया जा रहा है। मोदी सरकार ने निर्देश जारी कर रखे भी सर्वे करवाई जा रही है, जिनके घरों पर अभी भी बिजली नहीं है उनके घर को चिन्हित किया जाए, उनके परिवारों को चिन्हित किया जाए, उनके घरों पर फ्री बिजली लगाई जाए और उनको 100 यूनिट तक की जो बिजली है वो फिलहाल फ्री दी जाए जब तक उनको सूर्य उदय योजना के साथ ना जोड़ दिया जाए। सरकार ने सूर्य उदय योजना लॉन्च की थी, आप सभी जानते हैं 22 जनवरी 2024 राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा के दिन मोदी सरकार ने एक ऐलान करते हुए कहा था कि हम तकरीबन 300 यूनिट तक की जो बिजली है वो गरीब परिवारों को आने वाले दिनों में हम फ्री देंगे। और आपको मैं बता दूं 300 यूनिट तक की जो बिजली है वो उन्हीं को फ्री मिलेगी जो परिवार BPL से जुड़ा हुआ है। ध्यान दीजिएगा, BPL से जो जुड़ा हुआ है उन्हीं को ये फ्री जो बिजली है ये दी जाएगी। अब फिलहाल की बात करें तो भाई जिनका भी बिजली का कनेक्शन पहले कट चुका था उनका दोबारा से कनेक्शन भी मोदी सरकार जोड़ने का काम कर रही है। बहुत से ऐसे परिवार थे जिनका कनेक्शन कटा हुआ था, उनका दोबारा से कनेक्शन जोड़ा जा रहा है। और बहुत से ऐसे थे भाई जी हाँ, बहुत से ऐसे थे जिनसे भाई बिजली का पैसा ही नहीं भरा जा रहा था। सरकार ने क्या कर दिया, उन सभी का बिजली का जो बिल था वो माफ़ कर दिया है और दोबारा से उनका जो कनेक्शन है वो जोड़ा जा रहा है। वहीं मैं आपको बता दूं, सूर्य उदय योजना के लिए आपको आवेदन करना पड़ेगा। उसके बाद आपके घर की छत पर एक सोलर पैनल मोदी सरकार लगाने का काम करेगी और ये जो सोलर पैनल होगा ये आपके घर की तो बिजली बनाएगा ही, और अगर आप पूरी बिजली यूज नहीं करते हैं तो उस बिजली को भी आप सरकार को वापस बेच सकते हैं और बेचने के बाद आपको उसका पैसा भी मिलेगा, यानी कि आपकी कमाई भी होगी और आप बिजली भी फ्री में यूज कर पाएंगे। ये मोदी सरकार का प्लान है भाई, बहुत ज़बरदस्त घोषणा है भाई मोदी सरकार की और बहुत ही बड़ा प्लान है। एक करोड़ लोगों को पहले चरण में एक करोड़ लोगों को इसका फ़ायदा मिलेगा। उसके बाद दूसरे चरण में मोदी सरकार तकरीबन पाँच करोड़ लोगों को और इसका फ़ायदा देने का प्रयास करेगी। अगली बड़ी खबर की बात करेंगे, महिलाओं को एक और तोहफा देने जा रही है मोदी सरकार। 4 फरवरी से ही एक कैंप लगाया जाएगा। अब गांव-गांव, शहर-शहर उसमें चिन्हित किया जाएगा जिन भी महिलाओं को अब इलेक्ट्रिक चूल्हा चाहिए। जी हाँ, इलेक्ट्रिक चूल्हा जिनको चाहिए उनको मोदी सरकार इलेक्ट्रिक चूल्हा देगी बहुत ही कम दाम में। भाई इलेक्ट्रिक चूल्हे की बात करें तो फिलहाल हम दो या ढाई हज़ार के आसपास इलेक्ट्रिक चूल्हे के जो दाम हैं वो है। अब मोदी सरकार आपको बहुत ही कम दाम में, यानी कि हम बात करें तो 200 से या 300 रुपये के आसपास आपको इलेक्ट्रिक चूल्हा उपलब्ध करवाएगी। दो सौ तीन सौ रुपये आपसे लिए जाएंगे, इलेक्ट्रिक चूल्हा आपको दे दिया जाएगा। जिनके भी BPL के राशन कार्ड बने हुए हैं सबसे पहले उन्हीं को इलेक्ट्रिक चूल्हा दिया जाएगा, उनसे दो सौ तीन सौ रुपये ही चार्ज किए जाएंगे और आप बिजली से अपना खाना भी पका पाएंगे। बहुत से ऐसी कंडीशन हो जाती है घर में कि भाई आपका एलपीजी गैस सिलेंडर ख़त्म हो जाता है और आप खाना जो है वो कहाँ बनाते हैं, आप फिर चूल्हे की तरफ भागते हैं, लकड़ी फूंकते हैं, लकड़ी वाले चूल्हे की तरफ भागते हैं। अब लकड़ी वाले चूल्हे की तरफ आपको जाने की ज़रूरत नहीं है, आपको अब इलेक्ट्रिक चूल्हे के माध्यम से आप जो है खाना पकाएंगे और आपको इलेक्ट्रिक जो चूल्हा है वो बिल्कुल फ्री में, तो ना बिल्कुल ना मात्र पैसे में आपको उपलब्ध करवाने का काम कर रही है मोदी सरकार। ठीक है भाई, आगे भी काफ़ी सारी क्रांतिकारी योजनाएं ऐसी हैं जो कि आती रहेंगी। आप यूट्यूब चैनल पे बने रहें, यूट्यूब चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लें। इस वीडियो का लिंक सभी के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। भगवान करे आप सभी का दिन शुभ रहे।